नमस्कार, jeevan utsah news पर मैं रमेश शर्मा एक बार फिर से आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं। और सबसे पहले तो मैं आप लोगों को ये कहना चाहूँगा कि कोरोना महामारी ने एक बार फिर से दस्तक दे दी है और जिला हमीरपुर जो है वो अब हिमाचल प्रदेश में टॉप थ्री में आ गया है। तो ऐसे में अब सभी लोगों से निवेदन है कि एक तो मास्क का उपयोग करना सुनिश्चित करें, थोड़ा सा सोशल डिस्टेंसिंग का भी ध्यान रखें, क्योंकि कोरोना महामारी एक बार फिर से जब तीसरी लहर के रूप में यहाँ पर आ रही है तो ऐसे में सबको थोड़ा ध्यान रखना पड़ेगा कि मास्क का उपयोग ज़रूर करें, क्योंकि इस महामारी से बचने के लिए कोई आपको अलग से प्रेरणा की आवश्यकता नहीं है। आप केवल आपको खुद को ही जागरूक होना पड़ेगा, क्योंकि काफ़ी लंबा समय हो गया है, अब इन सब चीज़ों से आप भली भांति से पूर्ण रूप से जानकार हैं। तो चलिए आज मैं फिर आपको लेकर चल रहा हूँ मेहरे बाज़ार की व्यवस्था जो हमने दिखाई थी चार दिन पहले आपको, और यहाँ पर समस्या ये थी कि पूरा यहाँ कीचड़ भरा हुआ था। तो इसको लेकर जब jeevan utsah news द्वारा इस खबर को कवर किया गया तो संबंधित विभाग से नेशनल हाईवे अथॉरिटी के अंडर ये आता है, क्योंकि Pwd का ही अपग्रेडेड डिपार्टमेंट है एनएच, जिसके अंडर ये जगह आती है। तो पहले ये डिस्प्यूट चल रहा था कि इसको एचआरटीसी पैसा जमा कराएगी क्योंकि वो इसको इस्तेमाल करते हैं तो तभी ठीक कर पाएंगे। और उसके बाद फिर जब एनएच से हमारी बात हुई जेई साहब से, तो उन्होंने ये कहा कि जब तक हमें कोई एनएच द्वारा एचआरटीसी द्वारा पैसा जमा नहीं कराया जाए तब तक हम इसको ठीक नहीं कर सकते। तो इस व्यवस्था के बीच में ऐसा तालमेल बिगड़ा हुआ था कि ना एनएच इसकी जिम्मेवारी ले रहा था, ना एचआरटीसी जिम्मेवारी ले पा रहा था, ना ही कोई दूसरा डिपार्टमेंट इसकी जिम्मेवारी लेने के लिए तैयार था। तो ऐसे में जब jeevan utsah news द्वारा इस खबर को कवर किया गया और जब ये बात की गई कि देखिए हमें इस बात से मतलब नहीं है कि आप एनएच ठीक करता है इसको या Pwd ठीक करता है या कोई एचआरटीसी ठीक करता है, हमें मतलब है कि इसको ठीक कौन करेगा। तो ऐसे में जब हमने ये खबर की कवर, तो उस खबर का असर हुआ और जेई साहब से हमारी बात हुई, उन्होंने फ़ोन करके हमें बताया कि हमारे साथ ये समस्याएं हैं। एसडीओ जो एनएच के हैं उनसे बात हुई तो उन्होंने ये कहा कि हमारे पास बजट नहीं है अभी, और क्योंकि हमारा जो ये रोड है जो एनएच आप देख रहे हैं इसका टेंडर ख़त्म हो चुका है, तो टेंडर में नहीं है, तो इसलिए अब हमें ठीक करना इसके लिए बड़ा मुश्किल कार्य है। तो ऐसे में फिर उनके सामने यही सवाल हमने खड़ा किया कि देखिए अगर कोई अकस्मात कोई इमरजेंसी हो जाती है, कहीं रोड ख़राब हो जाती है, तो आप कैसे ठीक करेंगे? तो उनका ये कहना था कि फिर हम कोई ना कोई एडजस्टमेंट करेंगे। तो यही बात पे हमने कहा कि जब आप एडजस्टमेंट कर सकते हैं तो फिर लोग कीचड़ में क्यों रहें, क्यों लोग यहाँ कीचड़ में रहेंगे, इस बात को उनको जवाबदेही देने की बात आई। ऐसे में जो प्रमोद कश्यप जी नेशनल हाईवे के एक्शन हैं, उनका कॉल आया, उन्होंने बात की और उन्होंने इस पर भरोसा दिया कि हाँ ये बात सही है कि हमारे पास बजट का इस टाइम क्योंकि टेंडर नहीं है तो चैलेंज है, पर फिर भी उन्होंने ये जिम्मेवारी ली कि मैं इसको ठीक कराऊंगा। और उन्होंने तुरंत निर्देश दिए जेई साहब को कि इस कार्य को किसी भी तरह से किसी भी तरीके से तुरंत ठीक किया जाए। और अब आप लोगों के लिए मैं जानकारी देना चाहूँगा कि फौरी तौर पर हमने उनसे ये कहा कि जो मिट्टी यहाँ पर पड़ी हुई थी, जो पहले डाली थी तीन चार महीने पहले, वो मिट्टी इसलिए डाली गई थी क्योंकि यहाँ खड्डे पड़े हुए थे। वो भी जो इन लोगों का जो अनुरोध था जेई साहब से, तो उन्होंने जेई साहब ने ये काम करवाया था। लेकिन जब कच्ची मिट्टी डाली जाएगी तो बरसातों में वो फैलेगी, कहीं ना कहीं कीचड़ का रूप ले लेगी। तो ऐसे में ये चैलेंज जब क्रिएट हुआ तो उनसे सिर्फ यही कहा गया कि आप जो मिट्टी है इस मिट्टी को हटवाकर वापस, क्योंकि वो जो खड्डे हैं वो भर चुके हैं, तो अब इसका समाधान कैसे किया जाएगा उस पर बात करें। तो मैं आप लोगों के लिए बताना चाहूँगा, आपको ये जानकर खुशी होगी कि नेशनल हाईवे ने अब ये जिम्मेवारी ली है कि हम इसको ठीक करेंगे और इसके ऊपर हम पूरी टायरिंग करेंगे। तो इसी हफ्ते के बीच में, क्योंकि थोड़ा मौसम खुल रहा है, मौसम के बीच में इसी हफ्ते में ये काम जो है शुरू करने का उन्होंने हमें ये भरोसा दिया है कि इसी हफ्ते के अंदर इसको यहाँ से पूरा उखाड़ कर और नीचे इसका टायरिंग वीयरिंग करके और पूरा सोलिंग करने के बाद में इसको इस रोड के जैसा बनाया जाएगा जैसे ये रोड आप देख रहे हैं। क्योंकि सीसी के लिए जो है वो अभी प्रावधान नहीं है, जो सीसी करते थे सीमेंट वाला, उसका प्रावधान नहीं होने की वजह से अब इसको टायरिंग किया जाएगा। और ये जो उन्होंने बताया, हालांकि वो उनका कोर्ट में आज डेट है इसलिए वो यहाँ नहीं आ पाए, हालांकि उन्होंने आना था, लेकिन फिर भी अब समस्या का समाधान ये हुआ है कि इसको पूरा खोद कर वहां से वहां तक जहां तक ये कीचड़ है इसको टायरिंग वीरिंग करके इसका पूरा सोलिंग किया जाएगा। मेरे सहयोगी थोड़ा नीचे दिखाएंगे, ये जो आप जगह देख रहे हैं इसको पूरे को टायरिंग वीरिंग करके सोलिंग करके फिर इसके ऊपर टायरिंग किया जाएगा। लेकिन टायरिंग जो उन्होंने कहा कि मार्च में किया जाएगा, तब तक इसको हम पूरा करके ठीक कर देंगे ताकि इस तरह का कीचड़ ना रहे। दूसरी चीज यहाँ पर यह है कि अगर इसके बीच में अभी जैसे काम चलेगा, दो तीन दिन में उन्होंने भरोसा दिया है कि अगर मौसम ठीक रहा तो शुरू कर दिया जाएगा। तो ऐसे में जो बसें यहाँ खड़ी होती हैं उनको यहाँ पर व्यवस्था करनी पड़ेगी कि वो बसें जो हैं वो अपने तरीके से, जैसे पहले Pwd की तरफ उधर लगाते थे तो वहां पर लगाएं। तो क्योंकि अब ये मेहरे बाजार वालों की भी जिम्मेवारी है, जैसे मैं आपको थोड़ा दिखाता हूँ, अभी भी कीचड़ हालांकि काफ़ी है यहाँ पर, यहाँ पर बुजुर्गों का चलना बच्चों के लिए सबके लिए थोड़ा चैलेंजेबल है, सवारी भी उतरती है देखिए तो पूरा यहाँ पर एकदम कीचड़ सा हो जाता है। मेरे से थोड़ा आगे चल के दिखाएंगे और आगे से मैं आपको दिखाऊंगा कि ये पूरी व्यवस्था किस तरह से खराब हुई पड़ी है। और ये जो मिट्टी है इसकी वजह से जो यात्री यहाँ पर बैठते हैं उनको भी परेशानी है, बुजुर्गों को खासकर बहुत परेशानी रहती है क्योंकि किसी का पैर स्लिप हो सकता है, कोई गिर सकता है, चोट लग सकती है। तो विभाग को ये बात बिल्कुल सुनिश्चित करनी चाहिए कि केवल एक किसी चैनल द्वारा या किसी मीडिया द्वारा खबर को उठाए जाने के बाद ही संज्ञान नहीं लिया जाना चाहिए, उससे पहले ही उन लोगों को इस बात का ध्यान रखना चाहिए कि इस तरह की व्यवस्थाएं ना हो, क्योंकि नेशनल हाईवे का ये पार्ट है और बहुत सारे लोग यहाँ आते हैं, बाहर से भी लोग आते जाते हैं, तो एक एक नेगेटिव इफेक्ट कहीं ना कहीं इस बात का आता है, क्योंकि लोग अपनी जो मेमोरीज है वो साथ लेकर जाते हैं किसी क्षेत्र को देखते हुए। तो मेहरे बाजार एक फेमस बाजार है, यहाँ पर लगभग पच्चीस चौबीस पच्चीस पंचायतें हैं जो लगातार जो लोग यहाँ पर आते हैं। तो ये कहीं ना कहीं हम सबकी जिम्मेवारी बनती है विभागों की कि केवल खबरें उठने के बाद ही उसको ना करें। फिर फिर भी खबर का संज्ञान लेते हुए जो एग्जीक्यूटिव इंजीनियर हैं प्रमोद कश्यप जी, उन्होंने इसके ऊपर संज्ञान लिया है, इसके लिए उनका बहुत बहुत धन्यवाद। क्षेत्र की जनता की जो समस्याएं हैं उसके लिए जब अधिकारी काम करते हैं तो उनको अप्रिसिएशन भी मिलना चाहिए, भले वो खबर उठाने के बाद ही किया जाए। तो फिलहाल इस खबर का असर आपके बीच में है, जल्दी ही इसका कार्य कराया जाएगा, ये उन्होंने भरोसा दिया है। और यहाँ पर हमारे बीच में जो लोग दुकानदार, स्थानीय दुकानदार थे, उनका जो निराशा थी डिपार्टमेंट के प्रति कि वो डिपार्टमेंट में समस्याएं रहती हैं, काम नहीं होता है, अब उनका क्या कहना है मैं आपके बीच में ज़रूर रखना चाहूँगा। तो हमारे बीच में यहाँ सतीश राठौर जी हैं। सर स्वागत आपका। जैसे कि अभी तीन चार दिन पहले आपके <coughs> माध्यम से ही ये बात बताई गई कि इस तरह का समस्या है, तो इस पे अधिकारियों तक अपनी बात पहुंचाने की बात की गई थी। तो अब फिलहाल ये मिट्टी हटाई है और उन्होंने, मैंने आपने सुना कि मैंने क्या बताया कि इस तरह से उन्होंने भरोसा दिया कि अगले पाँच चार पाँच दिनों में इस कार्य को शुरू कराकर इसको व्यवस्थित कराया जाएगा। तो अब क्या कहना चाहेंगे आप?
सर सबसे पहले सर्वप्रथम मैं <clears throat> jeevan utsah का बहुत धन्यवाद करता हूं और रमेश शर्मा जी आपका बहुत बहुत शुक्रिया जो आपने ये आवाज़, हमारी आवाज़ जो है वो संबंधित अधिकारियों तक पहुंचाई। और कल संडे को, पिछले कल संडे को जेसीबी द्वारा मिट्टी हटाई गई है। चलो अधिकारियों का भी बहुत बहुत शुक्रिया कि उन्होंने हमारी बात सुनी। और मेरे को ये लगता है कि आगे भी जल्दी ही जो काम आपने अभी सारा बताया कि सोलिंग बेयरिंग होगी वो जल्दी ही हो जाए, तो और आम लोगों की जो समस्या है, बाजार की जो समस्या है, वो अतिशीघ्र इसका निवारण किया जाए।
जी सतीश जी, बहुत बहुत धन्यवाद आपका। तो एक बार फिर से डिपार्टमेंट का मैं धन्यवाद करना चाहूँगा। और ख़ासकर अब मैं एक और बात जो बड़ी महत्वपूर्ण है जो लोगों को बोलना चाहूँगा कि जब आप बसों में बैठते हैं तो कृपया मास्क का इस्तेमाल करें, क्योंकि ये महामारी एक बार फिर से दस्तक दे चुकी है और ऐसे में अगर कोई नुकसान आपको होता है या किस तरह से कोई हानि होती है तो कहीं ना कहीं उसमें आपको बहुत सावधान रहना पड़ेगा। कोरोना महामारी के वो दिन आपको याद हैं जब पिछले वर्ष लोग एक दूसरे व्यक्ति से भी डरते थे, हालांकि अब वो डर धीरे धीरे लोगों के अंदर खत्म हुआ है, लेकिन कोरोना खत्म नहीं हुआ है। एक बार फिर से जिला हमीरपुर जो है वो पूरे प्रदेश के अंदर तीसरे स्थान पर आ चुका है कोरोना के मामलों में। तो ऐसे में आप समझ सकते हैं कि अगर संक्रमण और तेजी से बढ़ता है तो जो आपको छूट मिली हुई है, जिस तरह की बंदिशों से पिछले साल थी उससे जो बंदिशें कम हुई हैं, उन बंदिशों को कोई बढ़ाने की जरूरत पड़ जाए, इससे अच्छा है कि आप लोग स्वयं थोड़ा ध्यान रखें, मास्क का उपयोग जरूर करें। लोग, बहुत सारे लोग बिना मास्क के खड़े रहते हैं, जैसे आप देख रहे हैं मार्केट के बीच में लोग जाते हैं बिना मास्क के निकलते हैं। तो ये कहीं ना कहीं थोड़ा सा आप लोगों को एहतियात बरतनी, अपनी जिम्मेवारी समझना पड़ेगा, क्योंकि कोई सरकार आपके ऊपर डंडा नहीं चला सकती, कोई आपका चालान काट सकता है, लेकिन कहीं ना कहीं परिवार आपका है, जिम्मेवारी आपकी है, जिंदगी आपकी है, आपको खुद को ही ध्यान रखना पड़ेगा। अगर खबर अच्छा लगा हो तो आप जरूर शेयर कीजिएगा। jeevan utsah news के साथ आप इस तरह से बने रहिए। हम हमेशा प्रयास करते हैं कि आपकी छोटी छोटी समस्याएं।
जागरूकताएं अधिकारियों, सरकार, प्रशासन तक पहुंचती रहे, ताकि उन्हें भी ये पता लगे कि हमारी जनता की क्या रिक्वायरमेंट है और जनता को भी जिम्मेवारी अपनी समझ में आनी चाहिए कि उनकी क्या रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ हैं। बने रहिए इसी तरह से हमारे साथ में। बहुत बहुत धन्यवाद आपका।
हेलो दोस्तों, नमस्कार। मेरा नाम रमेश शर्मा है और मैं jeevan utsah news का मुख्य संपादक हूं। पिछले दो वर्षों में हिमाचल के अलग अलग जिलों में काम करते हुए हम इस चैनल को आगे बढ़ा रहे हैं। अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप प्लीज सब्सक्राइब कीजिए। मैं आपको विश्वास दिलाता हूं आप निराश नहीं होंगे। भले आप एक महीना इस चैनल को फॉलो करके देखिए, आपको मिलेंगे यहां जागरूकता से जुड़ी हुई वीडियो और आपके परिवार, आपके समाज से जुड़ी हुई वीडियो। सर्च कीजिए jeevan utsah news फेसबुक पे और यूट्यूब पे।